कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Cric11 Prediction में। Guys Kolkata Knight Riders versus Rajasthan Royals के बीच में आप आप लोगों को आईपीएल का एक बहुत ही अच्छा रोमांचक मुकाबला देखने को मिलने वाला है। वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको कौन से खिलाड़ी अपने स्मॉल लीग की टीम में लेके चलने हैं, कौन से खिलाड़ी आप लोगों को ग्रैंड लीग जितवा सकते हैं, कौन से खिलाड़ी ग्रैंड लीग में लेके चलने हैं, कौन से खिलाड़ियों को ड्रॉप करना है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो अगर आप लोगों ने दोस्त वीडियो पे क्लिक किया है तो बस इतना कहना चाहूँगा कि 10 से 12 मिनट की वीडियो होगी, तो फुल वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देख रहे हो ना तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना और टेली और कमेंट बॉक्स में जाओगे तो telegram चैनल का लिंक मिलेगा, ठीक। आप वो ज्वाइन ज़रूर कर लेना। लिंक वर्क ना करें तो सिंपली से Cric2580 लिख करके आप लोग telegram पे मुझे सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। आना तो 4 नवंबर का पिन मैसेज होगा, इसको ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम लोग दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन से कि कौन से खिलाड़ी कहाँ पे खेलने वाले हैं, क्या कुछ फॉर्म रखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं केकेआर की टीम की तरफ से। दोनों टीम टॉप 2 टीम रहने वाली, इस चीज़ का ध्यान रखना। दोनों टीमों ने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, जो कि मैं अभी आपको वीडियो में भी दिखाऊंगा। तो फिल साल्ट के साथ सुनील नारायण आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे। फिल साल्ट ने पिछले मैच में मतलब धागा ही खोल दिया भाई, 89 not out इन्होंने खेली, बहुत ज़बरदस्त पारी थी इनकी। वहीं सुनील नारायण की बात करते हैं तो 6 रनों की पारी खेली, प्लस बॉलिंग से भी एक विकेट निकाले। स्मॉल लीग में सबसे सेफ कैप्टेंसी मटेरियल खिलाड़ी ये बंदा रहने वाला है। अंग्रीश रघुवंशी की बात करते हैं, जहां पे देखिएगा पिछले मैच में वैसे कुछ खासा नहीं कर पाए, लेकिन बैटिंग क्रम अच्छा है और इन्होंने प्रभावित भी किया है रिसेंट कुछ मैचों में, तो आप लोग ग्रैंड लीग में इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैप्टन श्रेयस अय्यर थर्टीज़ फोर्टीज़ में स्कोर कर रहे हैं, आप लोग चाहो तो अपनी टीम में इनको ट्राई करके चल सकते हो, बहुत अच्छे खिलाड़ी रहने वाले हैं। इनफैक्ट ग्रैंड लीग में सीवीसी भी बना सकते हो। वहीं बात करते हैं वेंकटेश अय्यर, देखो बैटिंग क्रम इनका ऊपर नीचे होते रहता है और इस सीज़न उतना बेहतर इनका फॉर्म भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। एक आधा मैच छोड़ दिया जाए तो आप लोग ग्रैंड लीग में अगर लगता है टॉप ऑर्डर इन लोगों का ड्रॉप करोगे, मतलब अगर लगता है आपको कि टॉप ऑर्डर नहीं चलेगा तो वेंकटेश अय्यर को आप अपने ग्रैंड लीग की टीम में ले भी सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। रमनदीप सिंह के भी सेम सिनेरियो समझना, क्योंकि इनका भी उतना बेहतर फॉर्म नहीं है और बैटिंग क्रम भी बहुत नीचे रहती है, कभी आती है कभी नहीं आती है। रिंकू सिंह एक पावर हिटर बैट्समैन है, आप लोगों को मतलब टीम अगर अच्छा शुरुआत दे देती है ना तो कई बार हो सकता है आपको ऊपर भी बैटिंग करते हुए दिख जाए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ग्रैंड लीग में वैसे ट्राई करना। आंद्रे रसल इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों काम करेंगे। वैसे देखो बॉलिंग से ओवर ये कंप्लीट नहीं करते हैं, ठीक है, लेकिन बैटिंग आने पर ये मतलब इनके बारे में अब मैं क्या ही बताऊँ कितने खतरनाक खिलाड़ी हैं। वहीं मिचेल स्टार्क पिछले मैच में 3 विकेट इन्होंने निकाला, ठीक है। अब इनकी लय मिल चुकी है और मुझको लगता है अब आने वाले जितने भी मैच है ना ये केकेआर की तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं। वहीं वैभव अरोरा की बात करते हैं तो 1 विकेट इनको मिला, 2 विकेट उससे पहले निकाले। अंडररेटेड खिलाड़ी हैं, काफ़ी कम लोग टीम में ट्राई करेंगे। आ, अगर केकेआर की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप धीरे से अपनी टीम में रख सकते हो या आप लोगों को 2 विकेट निकाल के कम से कम दे भी सकते हैं। वहीं वरुण चक्रवर्ती 1 विकेट मिला था सेकेंड इनिंग में, आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो।
सामने वाली टीम की तरफ से देखिएगा जॉस बटलर के साथ यशस्वी जायसवाल ओपन करते हुए दिख जाएंगे। बटलर आठ का स्कोर किए थे, उससे पहले एक शतक। अब देखो एक अगर इनकी सेंचुरी not out पारी छोड़ दिया जाए ना, जो कि अगेंस्ट आरसीबी आई है, तो उसके बाद भाई टोटली ये फ्लॉप रहे हैं, ठीक है। 2022 का सीजन तो इन्हीं का सीजन था। हाँ, यशस्वी जायसवाल पिछले मैच में इंपैक्ट खिलाड़ी के तहत ये खेले थे, बटलर खेले नहीं थे पिछले मैच में, इस चीज़ का ध्यान रहे। तो उनतालीस का स्कोर इन्होंने किया था जायसवाल। आईपीएल स्टार्ट होने से पहले ना बहुत बेहतर जायसवाल का फॉर्म था, लेकिन इस आईपीएल थोड़ा सा ये लड़खड़ा गए हैं और पिछले आईपीएल के बदौलत ही ना टीम इंडिया में इनका डेब्यू वगैरह भी हो रहा था। वहीं संजू सैमसन टीम के कैप्टन अट्ठारह रनों का इन्होंने परफॉर्मेंस किया था, फॉर्म इनका वैसे बहुत अच्छा है। इनके तरफ से रेड एंड हॉट फॉर्म में है, नाम है रियान पराग, गजब की फॉर्म में है, ठीक है। मिडिल ऑर्डर में सबसे बेस्ट फॉर्म में है और अगर जॉस बटलर ऊपर से फॉर्म में आ जाते हैं ना तो फिर ये मैच देखने में कसम बता रहा हूँ बहुत मजा आने वाला है। वहीं ध्रुव जुरेल की बात करते हैं, डिसेंट खिलाड़ी है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, कोई बहुत अच्छा फॉर्म है नहीं। सिमरन हेटमायर पिछला मैच जिताए थे, आप लोगों को याद होना चाहिए भाई, पंजाब के अगेंस्ट इन लोगों का मैच था, बहुत अच्छी पारी हेटमायर ने खेली थी। वहीं रविचंद्रन अश्विन की बात करते हैं तो चार विकेट की, माफ़ कीजिएगा, चार ओवर की बॉलिंग किए थे इन्होंने, कोई विकेट मिला नहीं था। ऑन एन एवरेज आप इनसे एक विकेट चाहो तो एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, ठीक है। अब देखो अश्विन आज के मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और टीम चाहे तो इनसे पावर प्ले में भी ओवर करवा सकते हैं, क्योंकि सामने देखिएगा तो यहाँ पे लेफ्ट हैंडर है सुनील नारायण, तो अश्विन आप लोगों को ओपन में बॉलिंग करते हुए भी दिख सकते हैं। वहीं ट्रेंट बोल्ट पिछले मैच में एक विकेट निकाले थे, आवेश खान ने दो विकेट निकाला था, कुलदीप सेन ने भी एक विकेट निकाला था, बाकी यूजी चहल को एक विकेट मिला था। अब जो भी खिलाड़ी बेंच पे हैं दोनों टीमों की तरफ से देख सकते हो, रोमन पावल यहाँ पे पिछले मैच में खेले थे, हर्षित राणा खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी जितने खिलाड़ी बर्गर खेलेंगे तो मस्ट पिक वाले खिलाड़ी रहेंगे, स्पेशली फर्स्ट इनिंग के बॉल में। नीतीश राणा को मैं चाहता हूं कि केकेआर वाले खिलाड़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो। मैच की बात करते हैं तो मैच नंबर इक्कीस सोलह अप्रैल साढ़े सात बजे शाम को ईडन गार्डन कोलकाता में आप लोगों को होता हुआ दिख जाएगा, जो कि बैटिंग विकेट रहने वाली है। बहुत रन यहाँ पे बनता है और तेज बॉलर्स जो होते हैं फास्ट बॉलर्स इंपॉर्टेंट है। बारिश के चांस दिखाई जा रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल से बारिश नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इंडिया में भी देखो रेन का सीज़न नहीं चल रहा है, गर्मी वैसे चल रही है, तो मेरे ख्याल से बहुत कम है बारिश के चांसेस है। 180 वाला ये ग्राउंड रहता है, तो मैं कह रहा हूँ ना बैट्समैन इंपॉर्टेंट रहते हैं। और बाकी 11 विकेट टोटल गिरे हैं पिछले पाँच मैचों में, जहाँ पे छः विकेट पेसर्स व पाँच विकेट स्पिनर्स ने निकाला है। तो दोनों प्रकार के बॉलर्स आप लोगों को टीम में ट्राई करके चलने हैं। वेन्यू के हिसाब से टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी की बात की जाए तो देखिएगा फिल साल्ट दो मैच में इकहत्तर औसतन रन इस ग्राउंड पे करते हैं। संजू सैमसन पाँच मैच में पैंतालीस रन, जॉस बटलर पाँच मैच में इकतालीस रन। बॉलिंग से चेतन साकरिया दो मैच में दो दशमलव पाँच विकेट, ट्रेंट बोल्ट पाँच मैच में one point six wicket, Yuzi Chahal पाँच मैच में वन पॉइंट फोर विकेट, ठीक है। रिसेंट कुछ मैच जो कि इस ग्राउंड पे खेले गए हैं, देखिएगा पिछला एलएसजी और केकेआर का मैच था, जहां पे एलएसजी की टीम एक सौ एक सौ इकसठ की थी, केकेआर की टीम चेज कर गई थी। विकेट देखिएगा पेसर्स निकालते हैं ज़्यादातर, तो सात विकेट पेसर्स दो विकेट स्पिनर्स को मिला था। उससे पहले दो सौ वाला यहाँ पे स्कोरिंग हुआ था, जहाँ पे केकेआर की टीम मात्र चार रनों से मैच को वोन की थी। नौ विकेट पेसर्स चार विकेट स्पिनर। उससे पहले एलएसजी की टीम एक सौ छिहत्तर, केकेआर की टीम एक सौ पचहत्तर, एलएसजी की टीम यहाँ पे मैच को एक रनों से जीत गई थी। यहाँ पे भी पेसर्स का बोलबाला है। फिर यहाँ पे एक सौ उनचास KKR की टीम, RR की टीम एक सौ इक्यावन बना के मात्र एक विकेट खोकर चेज कर गई थी। यहाँ पे पेसर्स स्पिनर्स को इक्वल विकेट मिला था। तो ये ग्राउंड 170 टू 180 वाला रहने वाला है। वैसे कुछ रिसेंट के जो मैचेस खेले गए हैं तो 208 अगर हटा दिया जाए तो उतना बड़ा नहीं स्कोर बना है, लेकिन जनरली ये छोटा स्टेडियम रहता है तो आपको अच्छा खासा स्कोर बनता हुआ दिख सकता है। हाँ, telegram पे ज्वाइन कर लेना, अगर आप भूल गए हो तो ज्वाइन ज़रूर कर लेना। जॉस बटलर, बात करते हैं जब दोनों टीम आपस में खेलती है तो कौन से टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी निकल के आते हैं। तो जॉस बटलर 12 मैच में 370 रन 103 हाईएस्ट स्कोर है। संजू सैमसन 19 मैच में 517 रन 60 हाईएस्ट स्कोर है। जायसवाल तीन मैच में 120 रन अंठानवे हाईएस्ट स्कोर है। मनीष पांडे 14 में 375 तिरासी हाईएस्ट स्कोर है। मनीष पांडे अगर खेले ना तो RR के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड अच्छा है, तो थोड़ा आप इन पे ध्यान रखना, ठीक है। चांसेस वैसे कम है कि खेलेंगे, लेकिन अगर खेल लेते हैं तो मैं रिकॉर्ड बताना मेरा काम है तो मैं बता दे रहा हूँ। श्रेयस अय्यर RR के अगेंस्ट 11 मैच में 355 रन पचासी हाईएस्ट स्कोर है। वेंकटेश अय्यर तीन मैच में 100 रन छप्पन हाईएस्ट स्कोर है। आवेश खान छः में 10 विकेट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट नौ में बारह विकेट, वहीं यूजी चहल इक्कीस में अट्ठाईस विकेट है। और प्लेयर्स बैटल की बात करते हैं तो टॉप ऑर्डर पे हम लोग जनरली प्लेयर्स बैटल पे ध्यान देते हैं और ये जो प्लेयर्स बैटल होता है आप लोगों को ग्रैंड लीग में मेगा कॉन्टेस्ट अप्लाई करना होता है। फिल साल्ट बर्गर के अगेंस्ट खेले हैं, आउट नहीं कर पाए बर्गर, और नौ बॉल का सामना किए फिल साल्ट और पंद्रह रन बनाए हैं। नारायण को देखिएगा, संदीप शर्मा ने एक बार, अश्विन ने भी एक बार आउट किया, लेकिन अश्विन को मारा भी बहुत है भाई। देखिएगा स्ट्राइक रेट लगभग इनका तीन सौ का स्ट्राइक रेट है अश्विन के अगेंस्ट है। रघुवंशी को देखिएगा, ए मुश्ताक ने एक बार, यूजी चहल ने एक बार आउट किया है। श्रेयस अय्यर रियान पराग से एक बार फंसे, यूजी चहल से एक बार फंसे हैं। सामने वाली टीम की तरफ से जरा टॉप ऑर्डर देखते हैं तो यशस्वी जायसवाल को चेतन साकरिया ने एक बार आउट किया है, नारायण आउट नहीं कर पाए, ठीक है। बटलर को वेंकटेश अय्यर ने दो बार, चेतन साकरिया ने एक बार आउट किया है। संजू सैमसन देखिएगा, आंद्रे रसल से एक बार फंसे हैं, नारायण आउट नहीं कर पाए हैं। वहीं रियान पराग चेतन साकरिया से एक बार फंसे हैं, रसल से भी एक बार फंसे हैं। पिछले कुछ मैच जो कि इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए हैं तो यहाँ पे RR की टीम ने एक ही विकेट खो के मैच को विन कर लिया था। जहाँ पे देखो पहले KKR के तरफ से वेंकटेश अय्यर के संतावन रन थे, बेस्ट परफॉर्मर में बात कर रहा हूँ, और सामने से देखोगे जायसवाल के अंठानवे नॉट आउट थे, संजू के अड़तालीस नॉट आउट थे, यूजी चहल के चार विकेट थे, ठीक है। बाकी ट्रेंट बोल्ट ने दो विकेट निकाला था। एक और मैच हुआ है, यहाँ पे KKR की टीम ने मैच को वोन किया, संजू के अगेंस्ट चौवन रन है। फिर यहाँ पे सामने से नीतीश राणा के अड़तालीस है, रिंकू के बयालीस है, श्रेयस के चौंतीस है। नीचे आते हैं, यहाँ पे देखिएगा KKR की टीम ने आ, मतलब RR की टीम ने पहले 217 बनाया, KKR की टीम चेज नहीं कर पाई, जॉस बटलर का शतक है, ठीक है। फिर संजू के अड़तीस रन है, सामने से श्रेयस अय्यर के पचासी रन है, सुनील नारायण के दो विकेट है। KKR की टीम एक सौ इकहत्तर, आर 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 की पूरी टीम पचासी बना के ऑल आउट हो गई थी। वेंकटेश अय्यर के अड़तीस रन है और वरुण चक्रवर्ती के एक विकेट है। आपको एक कॉमन नाम इसमें संजू सैमसन का बार बार रिपीट होता हुआ दिख रहा है, तो संजू सैमसन आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ज़रा ध्यान देना। दोनों टीमों का रिसेंट फॉर्म में पिछले पाँच में से मात्र एक एक मैच हारी है, चार चार मैच जीत के आ रही है। स्मॉल लीग में best captain vice captain Sunil Narine, Sanju Samson, Riyan Parag, Yashasvi Jaiswal. Yashasvi के जगह पे मेरे ख्याल से आप किसको मान सकते हो भाई, यूजी चहल का नाम मान के चल सकते हो, ठीक है, क्योंकि यशस्वी जायसवाल फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं और बटलर को भी नहीं कहूँगा क्योंकि फॉर्म इनका भी अगर एक शतक हटा दिया जाए तो उतना बेहतर नहीं है। ग्रैंड लीग में Phil Salt, Andre Russell, Yuzi Chahal को ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर लेना और श्रेयस अय्यर को, ठीक है। बाकी चलो देखते हैं हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो। तो ये टीम मैं आप लोगों को Choice 11 की एप्लीकेशन पे बता रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, साइन अप कर लेना, Cric2580 refer code लगा लेना जो कि सेम telegram का ज्वाइनिंग कोड है। एक हज़ार से ज़्यादा लोग सिर्फ अपने Cric11 Prediction फैमिली से यहाँ पे खेलते हैं। बहुत अच्छी यहाँ पे आप लोगों के लिए, जैसे कि आज देखो आरसीबी और एसआरएच का मैच है ना, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बोनस यूज़ हो रही है। एंट्री फी वगैरह आपकी बहुत सेफ होती है, बहुत शानदार एप्लीकेशन है। तो अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लीडर बोर्ड वगैरह भी रहता है, इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड भी आता है, ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, एक बार आप लोग खेल के ज़रूर ट्राई करना। तो ये जो टीम मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ना, स्मॉल लीग की टीम है जिसको कि टू थ्री फोर मेंबर्स में आप लगा सकती हो। ग्रैंड लीग के खिलाड़ी मैं आप लोगों को समझा दूंगा, वीडियो में भी मैंने बताया है। देखो संजू सैमसन, फिल साल्ट, अगर जॉस बटलर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं स्मॉल लीग में। वैसे फॉर्म उतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी कहूँगा कि खेलेंगे तो ये मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। तो फिलहाल मैं मान के चल रहा हूँ कि बटलर खेलेंगे तो मैंने इनको टीम में लिया हुआ है, तीन विकेट कीपर लेके चल रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से देखो श्रेयस अय्यर, यशस्वी जायसवाल पिछले मैच में इंपैक्ट खिलाड़ी के तहत खेले थे तो इंपॉर्टेंट है। फिलहाल फॉर्म इनका भी उतना अच्छा नहीं है लेकिन मैं लेके चल रहा हूँ। बाकी सब ग्रैंड लीग वाले खिलाड़ी हैं। रघुवंशी को जीएल में देख लेना, रिंकू सिंह को भी जीएल में देखना, पॉवेल को भी जीएल में देखना, हेटमायर को भी ग्रैंड लीग में देखना, बैटिंग क्रम क्योंकि सबका नीचे है। रघुवंशी स्मॉल लीग में भी हो सकते हैं इंपॉर्टेंट क्योंकि इनका बैटिंग क्रम अच्छा है, बाकी तो सबका बैटिंग क्रम नीचे है। तो टॉप ऑर्डर अगर ड्रॉप करोगे ना तभी इन लोगों को आप सिचुएशन वाइज ट्राई करना। ऑलराउंडर से Narayan, Riyan Parag important, Russell important, इन तीनों को मैं लेके चल रहा हूँ। अगर ऐश अन्ना खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा भाई, आप चाहो तो ले सकते हो, लक बेस्ट रहने वाले हैं। बॉलिंग से यूजी चाल, मिचेल स्टार्क और ट्रेंट बोल्ट के साथ मैं जा रहा हूँ। आवेश खान अगर आरआर की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप इनके साथ जा सकते हो। वैभव अरोरा बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, ग्रैंड लीग में आप ले लेना, दो विकेट कभी भी निकाल के दे सकते हैं। और सेम कुलदीप सेन के बारे में भी यही कहना चाहूँगा, आरआर की टीम फर्स्ट बॉल करे तो आप इनको भी ट्राई करके चल सकते हो, अंडररेटेड खिलाड़ी हैं, विकेट निकाल के दे सकते हैं। कैप्टन देखो सुनील नारायण मुझको सेफ में दिख रहे हैं, वाइस कैप्टनसी के तौर पर संजू सैमसन के साथ जा रहा हूँ। वीडियो में इनका बार बार नाम रिपीट हो रहा है, आपको मालूम होगा। तो फिलहाल Narayan captain, Sanju vice captain. और आफ्टर टॉस जो भी टीम होगी वो telegram पे दे दी जाएगी, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है। और वीडियो स्किप करके सिर्फ आप लोगों ने टीम देखा है तो छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो देख लेना, ठीक है। Cric2580 लिख करके सर्च करके आ, आ जाना। चार नवंबर का पिन मैसेज होगा मेरे भाई, ज़रूर चेक कर लेना, ये आप मैसेज ज़रूर चेक कर लेना। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।